तो भाईयो नया वो लोग शुरू हो गया है और मैं आ गया हूँ घेर में घेट बंद कर दूँ और यह एंसी का है देख लो हेलो दोस्तों यह मेरी बेटी है छोटी आजा आजा जली भाई हूँ बुला ले दोस्तों चलते हैं खेत में मुगी लेकर है और है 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 हुआ मैसी कुकालो मैसी से चलें है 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 यह दुस्तों गेर है अपना कि यह परी कपी लगाए है और यह पच्चे है यह यह अंस है छोटा विलोगर है बहुत इन पताता है दोस्तों अभी मैं क्या देता हूं टेक्टर निकाल तो लड़का कॉंफिटेंस में आ जाता है एक दोस्तों पूरा चला लेगा कोई बादनी किसान का बच्चा है सब सीख जागा यह मेरे पिछ्छे जो है आप देख सकते हैं बुगी है इसमें गुबर भरा जाता है इन चीज़ की कोई गंदकी नी तो देखो गुबर में तो हाथ भाणने पढ़ेंगे और दूद होता है चाज होती है दही होती है यह सबीनी की वज़े से हो जाता है और यह मम्मी जी है हमारी मम्मी देखियो हेलो मम्मी बाई यो आपको हेलो कर रही है मम्मी वो गाएं के लिए दाना जो होता है न दड़ते हैं वो बना रही है क्योंकि वो गोरी गाएं जो है वो उसका डिलेवरी का लाच समय चल रहा है एक महिना रह रहा है और इसे मम्मी से कितने दिल भारे है अभी काली को काली भेस है इसे मुझे लगा है अभी मम्मी बतारी दोस्तों इसे चटा महना लग गिया मम्मी को सब ध्यान है इसके बारे में इसका छोटा जो कटड़ा है ये इधर है चोटा मिम्मा आपने लिखा होगा अभी तो मिम्मा ही यह खैर ये और ये अपना चीता है यहाप को पता हीए सब करीदा ये मैसी है हमारा प्यारा दूट्सों जब सब पुराने से देदी अब ये नया चलाने में ज्यादा माजाता है अब चलते हैं लेकर थोड़ा सा खेत में दिखाऊंगा बच्चे आज साथ जाओंगे जीद कर रहे हैं पूरी पूरी पापा को दवाई दिलवाने गए हैं और चल रहे हैं ये दोन्नों समयंदार बच्चे अंस चाब भी लाव टेक् पिछे अंस हलो इस्टार्ट कर दो अब तो थोड़ा आज दिखते हैं अब खेत में बुग्गी जुडगी है बच्चे दुनों बैठ गे हैं दोस्तों आज संड़े हैं अब यो बुग्गी खली करेंगे दोस्तों कुछ का जो हमें अपनी लाइफ में करने ही करने पड़ते हैं और यह रूटीन में आते हैं इनका कोई दिन नहीं होता कोई समय नहीं यह तो हमें करना ही है जैसी मतलब गबर उतारना गोले ले जाने खेत में प तो अपना एक काम है अपनी जिम्मेदारी है अब चलते हैं उदर वो बरसी काट रहे होंगे ठेकेदार जहीं बरसी उससे रखते हैं इसे बुग्गी को खली कर दूँ मैं एक बार अजड़े को बच्चे परेगना का रहे हैं और भैकेदार समरु दौगू मैं गोले रख पा रहा है और यह मेरे जो पिछे गन्ना देख रहे हैं आप यह ट्रंच का गन्ना है मैं बुग्णी की उंचाय पर खड़ा हूं और आप देख सकते हैं यह जो है साट इंच पर बोयता हमने और गन्ना बहुत ही अच्छा निकल रहा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों हुआ मेटना नीची है मेरा कहने का मतलब यह है और आज का विलोग पूरा होता है वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें नहीं हमस्काा नहीं है